Audio Jungle. Audio Jungle.
फुज़तु बिरब्बिल काबा।
दूसरा पैराग्राफ इसी वसीयत का, अपने काम को यानी इंडिविजुअली भी, इनफिरादी तौर पर भी, और कम्युनिटी, जमात, इंसानी समाज की सतह पर भी मुनज़्ज़म रखना, डिसिप्लिन्ड हो, तुम्हारी ज़िंदगी को डिसिप्लिन्ड होना चाहिए, हैपज़र्ड नहीं। ये इरशाद फरमाया कि तक़वा इलाही इख्तियार करो, अपनी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म रखो, आपस की ताल्लुकात को सुलझाए रखो, आपस के ताल्लुकात में बेहतरी हो, एक दूसरे के साथ जो रिश्ते हों उसमें एक तरह का सुधार होना चाहिए, एक दूसरे के साथ राबता हो, कनेक्शन हो, ऐसा होना चाहिए। तो आपने गोया तीन बातें दूसरे पैराग्राफ में जो हम लोगों को भी एड्रेस किया, और वैसे तो पूरी वसीयत ही एड्रेस की है, उसमें है कि अल्लाह का तक़वा इख्तियार किया जाए, नहीं उसकी ज़ात को भूलें ना, उसकी मारिफ़त रखें, और ये सिर्फ ज़बान तक नहीं बल्कि ये दिल में अंदर, दिल के अंदर तक उतर जाना चाहिए। जो हमारे हाथ, पैर, आँख, कान, हमारे सोचने का जो अंदाज़ है वो सब पर हावी हो जाए। उसके बाद फरमाते हैं कि मुनज़्ज़म रखो अपने इंडिविजुअल काम को भी, अपनी कलेक्टिविटी को भी, अपने समाजी मामलात को भी। इसमें ये नहीं होना चाहिए कि इनडिसिप्लिन हो, डिसिप्लिन के साथ रहो, मुनज़्ज़म रखो। आपस के ताल्लुकात सुलझाए रखें। अब ये रिश्तेदारों में भी हो सकते हैं, पड़ोस में भी हो सकते हैं, कम्युनिटी में भी हो सकते हैं, दोस्तों में भी हो सकते हैं, समाज में भी हो सकते हैं। इसके लिए आपने फरमाया क्योंकि रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आपने हवाला दिया, और इस हवाला देने में आपने ये इरशाद फरमाया कि ये याद रखो कि पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ये आम तौर पर जो नमाज़ पढ़ी जाती है, जो रोज़ा रखा जाता है, यानी जो इबादतें हैं, उनसे बेहतर बात है। यानी देखिए क्या है, आपस के ताल्लुकात का दुरुस्त रखना इनसे बेहतर इसलिए करार दिया गया, ये नहीं कि इन्हें छोड़ दें कि नमाज ना पढ़ें, क्योंकि नमाज इसलिए पढ़ी जाती है पांच वक्त इंसान एक बिलीवर की ज़िंदगी में, ताकि वो उस आदमी का करेक्शन करे, उस आदमी को करेक्ट करने के लिए नमाज़ पढ़ी जाती है। तो जब उसको करेक्शन के लिए नमाज़ पढ़ी जाती है कि उसका सेल्फ करेक्शन हो, उसकी अप्रोच में दुरुस्तगी आए, तो उसका इजहार भी होना चाहिए। तो ये जो है कि आम नमाज रोज़ा जो हम पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं या जो इबादतें करते हैं, वो हमारी अपने ऊपर असर अंदाज हो रही। लेकिन होना ये चाहिए कि ये जो असर इसका पैदा हो रहा है ये हमारी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म कर रहा है, हमारे आपस आपसी ताल्लुकात को सुधार रहा है, उसमें सुलझाव पैदा कर रहा है। और अल्लाह का तक़वा जब तक नहीं होगा, कोई मरकज़ या बेस नहीं होगा, हमें करेक्शन नहीं हो सकता है। फिर तीसरी यानी उसको एक जनरल बात आपने फरमाई कि यतीमों के बारे में, अनाथ जो आरफन, यतीम की एक इस्तिलाह है कि ऐसा नाबालिग बच्चा या बच्ची जिसका बाप मर गया हो, क्योंकि बाप जो होता है वो उसको उसका गुजारा देता है, मेंटेनेंस देता है, बाप उसकी तालीम का लिहाज करता है, ख्याल करता है, पालता है, पोसता है। क्योंकि औरत बेचारी इस काबिल नहीं होती थी उस ज़माने में, तो ख़ास तौर पर आज तो कर भी सकती हो, लेकिन उस ज़माने में मुमकिन नहीं था। तो यतीम का मतलब तो वो है कि जो ऐसा बच्चा जिसके बाप का इंतकाल हो गया हो। लेकिन एक इन जनरल बात है कि ऐसे बच्चे जो ऑर्फन्स कहलाते हैं, फरमाया कि अल्लाह यतीमों के बारे में अल्लाह से डरते रहना। बहुत यह है कि देखो यती, तुम लोग यतीमों के बारे में अल्लाह से डरते रहना। अल्लाह से डरते रहना का मतलब ये है कि तुम्हारे दिमाग में ये ख्याल रहे, यतीम अगर है कोई, तुम्हें ख्याल रहना चाहिए कि अल्लाह जिसके तकवा का तुमने अभी जुआ उठ डाल लिया है वो तुम्हें देख रहा है। उनको फाकों की नौबत ना आए कि वो भूखे घूम रहे हैं और परेशान घूम रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए। उनको फाकों की नौबत ना आने देना और वो तुम्हारी मौजूदगी में बर्बाद ना हो जाए। इसका ट्रांसलेशन ये भी किया गया है कि कहीं ऐसा ना हो तो वो तितर बितर हो जाएं, बिखर जाएं, ना उनकी तालीम हो पाए, ना उनका डेवलपमेंट होने हो पाए। यानी बजाय इसके कि वो अच्छे शहरी बने, बजाय यानी अच्छे नागरिक बने, वो मान लीजिए कि गलत तरबियत में पढ़ करके गुनाह करने लगें, फ्रॉड करने लगें, चोरी करने लगें, मुजरिम बन जाएं, तो सब तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारी है। क्योंकि अगर तुमने यतीम का ख्याल किया होता और यतीमों का, तुम अपने ख़ानदान के यतीमों को देख लेते, अपने पड़ोस के यतीमों को देख लेते, दूसरा अपने ख़ानदान और अपने पड़ोस वालों को देख लेता। क्योंकि अल्लाह के रसूल का एक इरशाद है जो इससे अलग है, वसीयत में इतना मौका नहीं है कि आपने जितना मुख्तसर से मुख्तसर बात की है वो दर्ज किया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने बच्चों को जब कभी बाहर से आओ, घूम फिर के, जैसे जैसे लंबे सफ़र होते थे, दो साल के और छः महीने के और आठ महीने के, तो इरशाद फरमाया उसको प्यार करो, सर पर उसके हाथ रखो, लेकिन एक ख्याल रहे कि अगर कोई यतीम सामने खड़ा हो तो फिर अपने बच्चे को प्यार नहीं करना, क्योंकि उसे अपना बाप याद आ जाएगा। अगर ऐसी मंजिल हो तो तुम अपने बच्चे को प्यार न करके उसकी उसके सर पर हाथ रखना। और जिसने किसी बच्चे के, यतीम बच्चे के सर पर हाथ रखा, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये दो उंगलियां देख रहे हो, वो जन्नत में मेरे साथ ऐसे ही होगा जैसे ये दो उंगलियां हैं।
यानी जो जस्ट नेबर होता है उसकी पोजीशन ऐसी होगी जो यतीम का ख्याल करे। हज़रत भी इरशाद फरमा रहे हैं कि यतीमों का ख्याल रखना, वो उनको फाका ना हो, भूखे ना रहें, उनके डेवलपमेंट का ख्याल, उनकी अपब्रिंगिंग का ख्याल होना चाहिए और अल्लाह से डरते रहना, क्योंकि कोई ना देखे अल्लाह देख रहा है तुम्हारी क्या पोजीशन है, तुम्हारी मौजूदगी में वो तितर बितर ना हो, बर्बाद ना हो जाए। पड़ोसियों के बारे में अल्लाह से डरते रहना, क्योंकि इरशाद फरमाया, इसी में आगे आपने इरशाद फरमाया कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने पैगम्बर ने हुकूक बताए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने हुकूक बताए हैं पड़ोसियों के, हुजूर अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, दलील इब्न अबी hazrat ali इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हमें तो ख्याल गुजरा कि कहीं ये ना कहें कि मीरास में, इनहेरिटेंस में भी पड़ोसी का हक है, पड़ोसी का हिस्सा है। तो इसलिए इस पर तवज्जो दिलाई है तीसरे पैराग्राफ में, जिस पर हम लोगों को मुतवज्जे रहना चाहिए।
Audio Jungle. Audio Jungle.